Hello everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. मैं फिर से आ गया हूं आपके बीच में एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ। जैसा कि आप जानते होंगे कि National Institute of Mental Health and Neurosciences काफ़ी प्रोमिनेंट इंस्टीट्यूट है लाइफ साइंसेस की फील्ड में, और यहाँ पे काफ़ी अच्छी रिसर्च करवाई जाती है न्यूरो से रिलेटेड, मेंटल हेल्थ से रिलेटेड। तो यहाँ पे कुछ पोजीशंस अनाउंस हुई हैं जिसके बारे में आपको बताना है, उसी सिलसिले में ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर आपको चैनल पे दिया जाने वाला कंटेंट पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपका सब्सक्रिप्शन ही हमारा मोटिवेशन है और हम चाहते हैं कि हम आपके लिए और बेहतर कंटेंट इसी तरीके का लेकर के आते रहें। तो बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप ये लिंक देख लीजिए। ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगा ताकि आप डायरेक्टली यहाँ पे पहुँच सकें। अपार्ट फ्रॉम that, इससे रिलेटेड अगर कोई पीडीएफ होगा उसको भी अपने Telegram Group के ऊपर पोस्ट कर दिया जाएगा, जो कि Telegram Group का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप Telegram Group ज़रूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि वहाँ पे इस तरीके की और भी तमाम पोजीशंस के बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता रहूँगा। तो इस पोजीशन के बारे में बात करना शुरू करते हैं कि यहाँ पे देखिए Junior Scientific Officer की पोजीशंस आई हुई हैं और अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में आई हुई हैं। तो अगर आप एलिजिबल हैं इसके लिए तो आप अप्लाई कर सकते हैं। NIMHANS काफ़ी अच्छा एक प्लेटफॉर्म होगा आपको सीखने के लिए, लर्निंग के लिए। तो देखते हैं सबसे पहले तो ये नोटिफिकेशन। अभी नोटिफिकेशन के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आप एक नए पेज के ऊपर रिडायरेक्ट हो जाओगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले तो एप्लीकेशन नंबर ये देख लीजिए और इसको नोट डाउन कर लीजिए। और ये जो डेट जो ये अनाउंस हुई है पंद्रह दस दो हज़ार चौबीस को ये अनाउंस हुआ है, यानी कि पंद्रह अक्टूबर को अनाउंस हुआ है और अभी भी अप्लाई करने के लिए काफ़ी सारा समय है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं आराम से। तो यहाँ पे applications are invited for the eligible from the eligible candidates for the vacant positions of junior scientific officer on contract basis. अब यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे पहले तो Junior Scientific Officer की जो पोजीशन आई हुई है वो मेटाबॉलिक लेबोरेटरी में आई हुई है under the department of neurochemistry. तो न्यूरो केमिस्ट्री डिपार्टमेंट में कर सकते हैं आप काम। यहाँ पे मेडिकल लेबोरेटरी के Junior Scientific Officer की पोजीशन आई हुई है। कितनी पोजीशन है? एक पोजीशन है अनरिजर्व कैटेगरी की। यहाँ पे MSc in biochem, medical biochemistry from a recognised university या इंस्टीट्यूशन से आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा आपका पास जो एक्सपीरियंस होना चाहिए वो दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए in biochemistry laboratory, relaxable for exceptional candidates. तो अगर आपका अच्छा परफॉर्मेंस रहा है एकेडमिकली, तो अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं भी है तो आप ज़रूर अप्लाई करिए। मुझे लगता है कि आपको अप्लाई करना चाहिए। तो ये आ, मतलब पहली पोजीशन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हो गई। डिज़ायरेबल दिया हुआ है यहाँ पे कुछ कुछ कि स्पेक्ट्रोफोटो स्पेक्ट्रोमीटर या एचपीएलसी में आपका काम होना चाहिए, बट अगर नहीं भी है तब भी डिज़ायरेबल तो उतना ज़रूरी नहीं है। लेकिन हाँ, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन अगर है, एक्सपीरियंस है, वो भी अगर बहुत अच्छा आपका एकेडमिक रहा है तो वो भी वेव ऑफ किया जा सकता है।
और वो वेव ऑफ किया जाएगा या नहीं, ऑफकोर्स वहाँ की जो कमेटी होगी वो डिसाइड करेगी। अपर एज लिमिट यहाँ पे थर्टी फाइव ईयर्स है, रिलैक्सेबल है डिजर्विंग कैंडिडेट्स के लिए, तो ये भी कोई कंफर्म नहीं है। अगर आप इससे ऊपर की एज के हैं और आपका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है तो अगेन आप अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे। कंसोलिडेटेड पे जो दी जा रही है वो अड़तीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ दिया जाएगा। और पीरियड जो है on the contract basis for one year likely to be renewed for second and third year depending upon the satisfactory performance. तो बेसिकली ये तीन साल का है, अगर लेकिन आप पहले साल में अच्छा काम करते हैं उसके बाद आपकी परफॉर्मेंस रिव्यू होगी, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में भी यही होगा। अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हैं तो आपको तीनों साल के लिए रखा जाएगा। अब देखते हैं junior scientific officer under the centre for additional medicine. तो ये एक दूसरा डिपार्टमेंट है NIMHANS का, इससे ऊपर न्यूरो केमिस्ट्री का डिपार्टमेंट था और यहाँ पे एडिशनल मेडिसिन का डिपार्टमेंट है। यहाँ पर भी एक पोजीशन अनाउंस्ड है और ये पोजीशन ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए है। यहाँ पर भी एम एस सी इन बायोकेमिस्ट्री या मेडिकल बायोकेमिस्ट्री को अलाउ किया जा रहा है। यहाँ पे एक्सपीरियंस जो है वो one year experience in diagnostic analytical methods and research in relevant fields. अब यहाँ पे देखिए वेव ऑफ करने की कोई बात नहीं की गई है, यानी कि यहाँ पे एक्सपीरियंस एसेंशियल है। अपर एज लिमिट यहाँ पे थर्टी ईयर्स की है और अड़तीस हज़ार पाँच सौ रुपये यहाँ पर आपको दिए जाएंगे। और जो पीरियड टाइम पीरियड है वो ऐसा ही है, एक साल के बाद आपकी जो परफॉर्मेंस है उसको रिव्यू किया जाएगा और फिर सेकेंड ईयर में भी रिव्यू किया जाएगा थर्ड ईयर के लिए। तो इस तरीके की कुछ बात है यहाँ पे। और उसके बाद देखते हैं जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर, यहाँ पे जो पोजीशन आई हुई है वो न्यूरोमस्कुलर लेबोरेटरी की पोजीशन है और डिपार्टमेंट ऑफ न्यूरोपैथोलॉजी में आई हुई है। नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे एक ही है और यहाँ पे MSc in biological sciences, life sciences, biotechnology allow किया गया है। एक्सपीरियंस यहाँ पे दो साल का मांग रहे हैं और यहाँ पर भी वेव ऑफ करने की कोई भी बात नहीं की गई है। डिज़ायरेबल में आपको जो बायो एसेज होते हैं वो करना आना चाहिए, जैसे कि immunohistochemistry, enzyme assay, basics of mol bio including DNA extraction, immunoblot, ये सब करना आना चाहिए। पैंतीस साल अपर एज लिमिट है और यहाँ पर भी अड़तीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपको दिए जाएंगे और सेम टाइम पीरियड के लिए यहाँ पर भी काम करना होगा। अब बात करते हैं किस तरीके से आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको डाउनलोड करना है एप्लीकेशन फॉर्म को फ्रॉम द इंस्टीट्यूट वेबसाइट. अभी मैं दिखा दूंगा कहाँ पे application form and the prescribed application processing fees, यहाँ पे कुछ फीस लग रही है, पाँच सौ नब्बे रुपये लगेंगे including eighteen percent G S T for unreserved O B C and E W S candidates और दो सौ पंचानबे रुपये टू नाइन्टी फाइव रुपीज़ लगेंगे। यहाँ पर भी जी एस टी इंक्लूडेड है in case of S C S T candidates shall be paid through State Bank of India S B collect payment. Link available in the institute website. यहाँ पे आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे आपको फ़ीस पे करनी पड़ेगी तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी के स्टूडेंट हैं, ओ बी सी के हैं, ई डब्ल्यू एस के हैं तो two ninety five, sorry I am sorry unreserved category या ओ बी सी या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के हैं तो फाइव हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़ और S C S T category के कैंडिडेट हैं तो टू हंड्रेड नाइन्टी फाइव रुपीज़ आपको पे करने पड़ेंगे।
इसके अलावा अगर हम देखें तो फिजिकली डिसेबल्ड जो कैंडिडेट्स हैं उनको पे करने की ज़रूरत नहीं है कोई भी फीस। अब the application in the prescribed form should be submitted along with the transaction payment details for having remitted the prescribed application processing fees as stated above. The duly filled in application form along with its enclosures should reach the Registrar NIMHANS PB number 2900 Hosur Road, Bengaluru. तो यहाँ पे आपको अपनी हार्ड कॉपी भेजनी पड़ेगी, यानी कि आप एप्लीकेशन फॉर्म को प्रॉपरली फिल करें, उसके साथ आप जो एप्लीकेशन प्रोसेसिंग फ़ीस का जो प्रूफ है उसको भी आपको साथ में भेजना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं कि submitted form should be downloaded, ये तो मैंने आपको बता दिया। प्रिस्क्राइब पेमेंट जो है उसके बारे में भी मैंने आपको बता दिया, और पेमेंट लिंक के डिटेल्स जो है एनेक्सर वन में दिए हुए हैं, ये भी आप देख लीजिए। Yes, candidates will be selected on the basis of written exam which will be followed files for skill test से फॉलो करेगा। अब यहाँ पे स्किल टेस्ट आई बिलीव यहाँ पे आपको एक्सपेरिमेंट्स वगैरह करने होंगे, मे बी uh, जो भी यहाँ पे करवाया जाएगा। जनरली स्किल टेस्ट जो होता है वो जैसे जहाँ पे टाइपिंग वगैरह इन्वॉल्व रहती है वहाँ पे करना पड़ता है ताकि आप अपनी टाइपिंग स्पीड प्रूव कर सकें। यहाँ पे स्किल टेस्ट में क्या होगा इसके बारे में जानकारी अभी फ़िलहाल नहीं है। तो ये पूरा का पूरा पोर्शन हो गया। लास्ट डेट जो है अप्लाई करने की चौदह ग्यारह दो हज़ार चौबीस है, शाम साढ़े चार बजे तक। तो अच्छा खासा टाइम है अभी भी आपके पास, आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। जो एज का कट ऑफ डेट है या एक्सपीरियंस का कट ऑफ डेट है वो चौदह ग्यारह दो हज़ार चौबीस को ही मान्य होगा। इसके अलावा अप्लाई किस तरीके से करना है, फ़ीस पे करने की क्या पूरा प्रोसेस है यहाँ पे दिया हुआ है। पहले आप NIMHANS की वेबसाइट के ऊपर जाएंगे, उसके बाद पेमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे, फिर एस बी कलेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे आपको कॉपी पेस्ट कर देना है ब्राउज़र के ऊपर, या फिर इसके ऊपर आप डायरेक्टली क्लिक कर सकते हैं। तो ये हो गया। और उसके बाद पेमेंट कैटेगरी में आप application for new employment click करेंगे, उसके बाद आपको 590 रुपीज़ या 295 रुपीज़ पे करने पड़ेंगे, डिपेंडिंग अपॉन आप किस कैटेगरी को बिलोंग करते हैं। इसके बाद subsequent generation of payment slip आपकी आ जाएगी, उसको डाउनलोड कर लीजिए और उसको साथ में आप अटैच करके भेजना पड़ेगा आपको। तो ये सारी की सारी डिटेल्स हो गई। और उसके अलावा अगर मैं देखूं तो क्या-क्या चीज़ें और ध्यान देनी है, कहाँ से आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल सकता है। यहाँ से हम लोगों ने शुरू किया था, ये देख सकते हैं ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है। इस एप्लीकेशन फॉर्म को प्रॉपरली आपको फिल करना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको प्रॉपरली अपनी सारी चीज़ें जो हैं वो अटैच करनी होंगी। जैसे कि यहाँ पे आपको खुद की हैंड राइटिंग में लिखना है, ये चीज़ लिखी हुई है ओन हैंड राइटिंग, और टाइप्ड, टाइप भी कर सकते हैं, अपनी हैंड राइटिंग में भी लिख सकते हैं। और यहाँ पे सारी डिटेल्स आपको भरनी होंगी, ये दिया हुआ है, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपकी इस बार मैंने आपको सारी चीज़ें यहाँ पे आप बता दी हैं जो कुछ भी आपका इस फॉर्म से रिलेटेड था। अगर आपका कोई भी कैटेगरी का सर्टिफिकेट है, ओबीसी सर्टिफिकेट यहाँ पे है, ईएसडब्ल्यू सर्टिफिकेट यहाँ पे है, तो इसको आपको अटैच करके सारी चीज़ें भेजनी होंगी डिपार्टमेंट की। जो, जो अब यहाँ पे एड्रेस दिया हुआ था उस पे एड्रेस पे आपको हार्ड कॉपी भेजनी है। जनरली हार्ड कॉपी मांगते नहीं हैं, बट यहाँ पे हार्ड कॉपी मांग रहे हैं तो आपको भेजना पड़ेगा, ईमेल के ज़रिए कोई काम नहीं होगा। तो उम्मीद है कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल रही होगी, वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you so much, have a good day.